तो दोस्तों, करीब एक डेढ़ साल पहले किसने सोचा था कि ज़िंदगी में इतना बड़ा ठहराव आ जाएगा, लोग अपने घरों में बंद हो जाएंगे और सिर्फ इंडिया नहीं दुनिया भर में बुरे हाल हो गए थे। और मेडिकल और इमरजेंसी लेवल पे ऐसे सिचुएशंस देखे कई लोगों ने जो उनको नहीं देखने चाहिए थे। I hope आप उनमें से नहीं हैं एंड I wish ऐसा ना हुआ हो किसी के साथ। लेकिन लोग घरों में बंद थे एक बुरा सपने की तरह, और ऐसी सिचुएशन आ गई थी कि सब कुछ बंद है, सारी दुनिया बंद है, सब बिजनेसेस, सब जॉब्स बंद हैं। लेकिन उसमें भी एक सेक्टर चल रहा था, वो था financial sector. Financial sector में भी स्टॉक मार्केट को एक तरह से काफ़ी एक्सेप्शन मिली, स्टॉक मार्केट बंद नहीं हुई बाकी सेक्टर्स की तरह। लेकिन मार्च में इसी स्टॉक मार्केट में फ्लक्चुएशन भी बहुत देखी गई, मार्केट काफ़ी गिर गई थी, सारे इंडिसेस, काफ़ी सारे सेक्टर्स, काफ़ी सारे स्टॉक्स एक ऐसे अपने ऑल टाइम लो पे आ चुके थे। लेकिन रिकवरी भी हुई और इस साल सेकेंड वेव जब हुआ तो ऐसी सिचुएशन एक्सपेक्ट की गई थी, लेकिन इस बार एक पॉजिटिव मोमेंटम देखा गया। इन सब का रीज़न क्या हो सकता है, क्यों मार्केट अभी भी ऊपर जा रही है जबकि बाकी के सेक्टर्स या तो नीचे हैं या अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे हैं, जीडीपी भी डाउन है एक तरीके से। तो what are those reasons, इस वीडियो में हम पांच ऐसे रीजंस के बारे में बात करेंगे जिसके कारण स्टॉक मार्केट ऊपर जा रहा है अभी भी। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, पांच रीजंस में पहला रीज़न है इंटरेस्ट का डिक्रीज। इंटरेस्ट मतलब आपका इंटरेस्ट नहीं, इंटरेस्ट मतलब ब्याज। ब्याज दर के डिक्रीज के कारण ये हुआ है। अब मार्च 2020 से लेके 2021 तक एक करोड़ डीमैट अकाउंट आए, ये तो काफ़ी वीडियोस में हम बात कर चुके हैं। लेकिन इसमें ये देखिए, TINA factor, there is no alternative kind of factor, कि बाकी कोई ऑप्शन बचा नहीं है, क्योंकि इंटरेस्ट रेट एफडी और पीपीएफ में कम हो गए हैं। मार्केट जो रियल एस्टेट की है वो तो ऑलमोस्ट ख़राब हो चुकी है, ख़राब से भी ज़्यादा बदतर हो चुकी है। और गोल्ड प्राइस में भी एक तरह से फ्लक्चुएशन इंक्रीज देखा गया है पिछले एक साल में। अब इस सब के चक्कर में सबका ध्यान आया एक ऐसे इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट की तरफ जो कि ऊपर की डायरेक्शन में है, वो है स्टॉक मार्केट। अब इसमें नंबर्स इंक्रीज हुए, इंटरेस्ट इंक्रीज हुआ और स्टॉक मार्केट का ओवरऑल मोमेंटम भी। दूसरा रीज़न है खर्चे काट दिए गए। बहुत पहले जब demat account trading stock market में हुआ करती थी तो फुल सर्विस मेजर लेवल पे जितनी आप ट्रेडिंग करेंगे उसका टर्नओवर का कमीशन परसेंटेज लेवल पे लेते थे। मतलब जो बड़ा टर्नओवर है वो बड़ा ब्रोकरेज देगा, बड़ा टैक्स, बड़ा चार्जेस देगा। लेकिन ग्रोइंग कंपटीशन और स्टॉक मार्केट का ओवरऑल इंक्रीज के कारण कट कर दिए गई है कॉस्ट। अब ब्रोकरेज काफ़ी कम है, फिक्स कर दी गई है, कई कई जगह तो ऑलमोस्ट ना के बराबर है। तो इस कारण भी लोगों का इंटरेस्ट बढ़ा है और इस पर्टिकुलर डायरेक्शन में आने का रीज़न भी यही है।
एक broker जिसके बारे में हम आपको बताना चाहेंगे वो है Geojit Financial Services. Geojit 30 साल से मार्केट में है स्टॉक broker की तरह, और इसके भारत और GCC मतलब गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल में 460 से अधिक ब्रांचेज हैं कुल मिला के, और ये मल्टीपल चैनल के जरिए क्लाइंट को सपोर्ट देता है। ट्रेडर्स और investors के लिए एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं। अगर आपको इनके साथ अकाउंट खोलना है तो अभी पीछे वीडियो चल रहा है, उसमें अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस को अच्छे से समझाया गया है, उसको देख सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग भी ईजी हो चुकी है। देखिए, ऑनलाइन के चक्कर में और समझ के चक्कर में कि लोगों को समझ आ गई है ऑनलाइन डीमैट अकाउंट ओपनिंग, देखिए आप कितना आसान है। कुछ स्टेप्स को फॉलो करना है, कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं और उस चक्कर में 15-20 मिनट में ही डीमैट अकाउंट्स जनरली भी खुल जाते हैं। तो इस तरह से आप डीमैट अकाउंट भी खोल सकते हैं और खर्चे भी कम है जैसे कि आपको बताया। तो क्यों ना इस सिचुएशन का फ़ायदा उठाएं और डीमैट अकाउंट अपने लिए भी खोल के स्टॉक मार्केट में अपना पहला कदम रखें।
तीसरा पॉइंट, एडवांस प्लेटफॉर्म्स के थ्रू कन्वीनियंट रिसर्च।
अब देखिए, बहुत सारे लोग डरते रहे हैं और नॉलेज की कमी भी है और होगी भी, क्योंकि थोड़ा कॉम्प्लेक्स है स्टॉक मार्केट। इसको आसान मत समझिए, ये ज़रूर एक मिसनोमर रहता है। लेकिन जो नए investors आ रहे हैं और जो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स होते हैं उसमें एडवांस टेक्नोलॉजी की इंटीग्रेशन के कारण रिसर्च मुहैया करवाना भी ईजी हो गया है, जिससे कौन से स्टॉक को सेलेक्ट करना है वो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए आप खुद भी एनालिसिस कर सकते हैं, नहीं तो कई broker आपको ये एनालिसिस फ्री में भी प्रोवाइड करते हैं। तो एक तरीके से आपको एक आइडिया मिलता है एप्लीकेशन को यूज़ करने का, वहाँ से रिसर्च कर सकते हैं, स्टॉक को पिक कर सकते हैं और अपना investment भी कैरी आउट कर सकते हैं। चौथा फैक्टर है बेहतर अंडरस्टैंडिंग स्टॉक मार्केट की। देखिए, इंडिया की जो ओवरऑल पॉपुलेशन है उसमें जो अगर हम बाइफर्केशन करें तो पिछले एक करोड़ डीमैट अकाउंट में से 38% डीमैट अकाउंट 30 से 40 साल की उम्र में खोले जा रहे हैं। 25% जो है वो करीब 20 से 30 साल के एज ब्रैकेट में। तो एक अपॉर्चुनिटी सीखने की स्टॉक मार्केट की, चाहे वॉलेटिलिटी है स्टॉक्स में, लेकिन मार्केट को सीखना और उसके बाद एनालिसिस करके स्टॉक मार्केट में कदम रखना भी ईजी हो गया है। चाहे आप लॉन्ग करें, शॉर्ट करें, डजेंट रियली मैटर, because आपको पता है कि आप कर रहे हैं आफ्टर द एनालिसिस. और ये जो यंग जनरेशन है उसके लिए रिलेटिवली ईजी होता है, क्योंकि उनको इस तरह के एनालिसिस अपनी नॉर्मल जॉब्स में भी करने की आदत होती है। तो ये सब जब मिश्रण होता है इनका, जब इनका मिक्स होता है तो एक पॉजिटिव चीज़ निकलती है जो कि better understanding of stock market लेके आती है और फिर इन्हीं लोगों को स्टॉक मार्केट की तरफ खींचती है। और ये भी एक बड़ा रीज़न है स्टॉक मार्केट में निवेशकों के आने का। और पांचवा और आखिरी रीज़न दोस्तों ये है सर्टेन लेवल पे डिजिटाइजेशन का पुश।
घर पे लोग बैठे हैं, पेंडेमिक सिचुएशन है, लेकिन इस सब में चाहे जॉब्स की कमी है या पैसे की कमी है, डिजिटाइजेशन और स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट एक रे ऑफ होप लेके आती है। आज की तारीख में भी बहुत सारे सेक्टर्स ऐसे हैं जो अच्छी रिटर्न रेगुलरली लेके आते हैं, जिसमें फिनटेक एक स्पेस माना जाता है, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज, इसका भी रीज़न ग्रोइंग डिजिटाइजेशन है। आईटी की तरफ लोगों का जाना, कैशलेस ट्रांजैक्शंस की तरफ जाना, वो भी एक अच्छा सेक्टर है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप इन्फोसिस के स्टॉक की तरफ नज़र डालें जो छः सौ रुपये आ गया था, हंड्रेड परसेंट इंक्रीज आ चुका है पिछले एक साल के अंदर ही। तो आप ये समझ लीजिए कि सौ परसेंट रिटर्न कौन सा इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट देता है। देखिए, ये कोई टिप नहीं है, ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है। इसको ऐसा मत समझिए कि आपको इन्फोसिस के स्टॉक में पैसा लगाना है, but at the same time एक अपॉर्चुनिटी है। अगर आप एनालिसिस करके सही प्राइस पॉइंट पे एंटर करते हैं डिजिटाइजेशन के इस्तेमाल के साथ, सो सर्टेनली सभी सेक्टर्स और स्टॉक्स कुछ ना कुछ लेवल पे आपको ठीक ठाक रिटर्न्स प्रोवाइड करने का अपॉर्चुनिटी देते हैं। तो अब इतना कन्वीनियंट दोस्तों हो ही गया है स्टॉक मार्केट में, तो क्यों आप अपना पहला कदम रखने से डर रहे हैं? और दूसरी चीज़ आपको बता दें कि Geojit में अकाउंट ओपनिंग चार्जेस फ्री हैं, मतलब इसमें आपको अकाउंट खोलने के लिए कोई पैसे नहीं देने, और अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस जो साल के आपको मेंटेनेंस चार्जेस देने होते हैं वो भी इकतीस मार्च 2022 तक फ्री हैं।
और उसके साथ साथ पंद्रह हज़ार रुपये का पोर्टफोलियो एनालिसिस टूल का एक्सेस भी आप फ्री में ले सकते हैं। तो एक तरीके से इतनी अपॉर्चुनिटी अगर brokers दे रहे हैं तो there is no problem in going ahead in case you wanna go ahead. आपकी चॉइस है तो आप ट्राई आउट कर सकते हैं। अभी दोस्तों बस इतना ही, पांच रीजंस आपको बताने की कोशिश की है कि इस गिरती अर्थव्यवस्था में, जीडीपी में, ओवरऑल प्रॉब्लम्स में स्टॉक मार्केट अभी भी भगवान की दया से ऊपर की डायरेक्शन में है और ऑनेस्टली रहे भी, और आप लोगों का फ़ायदा हो, यही हमारी विश है, प्रेयर है, एक तरीके से होप है। Thank you so much दोस्तों, अगले वीडियो में जल्दी ही मिलेंगे। Take care, bye bye.